Hello guys, Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे के मीठे पूड़े टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। सबसे पहले गणेश जी को नमन। आइए देखें Meetha Puda बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। ये हमने एक कटोरी चीनी ले ली है और गेहूँ का आटा दो कटोरी। अब एक बड़ा सा बाउल ले लिया है, इसमें हम आटा डाल देंगे। थोड़ा आटा हमने रख लिया है, चीनी डाल देंगे और चीनी भी थोड़ी हमने रख ली है। मिक्स करेंगे, आटा और चीनी को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे पानी। ये एक बाउल पानी हमने डाल दिया है और इस तरह से इसको मिक्स करेंगे। आटा काफ़ी सख्त है और पानी डाल देते हैं। अब इसमें हमने जो सूखा आटा रखा था वो भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। जो चीनी रखी थी उसे भी हम डाल देते हैं और ये बाकी का आटा भी डाल देंगे। अब इसका अच्छे से बनाएँगे घोल। ये घोल बनाना थोड़ा ट्रिकी होता है। ये हल्के हल्के लम्स आ गए हैं, इसे हम इस तरह से फोड़ देंगे और आटे को सॉफ्ट बना लेंगे। ये देखो बहुत ही अच्छा और क्रीमी हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएँगे और इसे चेक करते जाएँगे। कंसिस्टेंसी हम चेक करेंगे कि हमें कितनी चाहिए। ये देखो अभी भी ये थोड़ा थिक लग रहा है, थोड़ा पानी और डाल देते हैं। ये जो पूड़े हैं वो घोल के ऊपर ही होते हैं। अगर हमारा घोल अच्छा बना है तो पूड़े भी अच्छे ही बनेंगे। हम आपको एक टिप्स बताएँगे। जो रोटी बनाने वाला तवा है, ये पूड़े हम उसी पर बनाएँगे और उस तवे पर हमने क्या करना है कि पूड़े हमारे चिपके नहीं। ये टिप्स हम आपसे शेयर करेंगे। घोल हमारा काफ़ी अच्छा तैयार हो गया है। अब हमने एक तवा ले लिया है लोहे वाला, जिस पर हम रोटियाँ बनाते हैं। इसको हमने तेज़ गरम कर लिया है तवे को। अब थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। ये देखो तवे में से धुआँ उठ रहा है और इसको हमने आलू से पूरे तवे पर घिस दिया है तेल को। ये तवा अब हमारा नॉनस्टिक बन गया है। अब इस पर हम पूड़े बनाएँगे तो वो चिपकेंगे नहीं।
ये हमने तवे को पोंछ दिया है। अब इस पर हमने डाल दिया है शुद्ध घी और अब इस पर जाएगा घोल जो हमने बनाया है आटे और चीनी से। आप चाहें तो ये पूड़े गुड़ के साथ भी बना सकती हैं। इसको एक कार्ड की सहायता से इस तरह से फैलाएंगे और इसको अच्छे से गोल करेंगे। अभी हमने चारों तरफ घी डाल दिया है और इसके बीचम बीच भी घी डालना होता है। अब इसको एक ये इसको हम बोलते हैं पलटा या कोचा। ये आगे से काफ़ी तीखा भी होता है, इससे बहुत ही अच्छे पलटे जाते हैं ये पूड़े। और कितना अच्छा पूड़ा हमारा सिका है। पूड़े को सेकते समय गैस का फ्लेम हमने कभी लो करना है और कभी मीडियम हाई फ्लेम, ताकि हीट बराबर मिले और पूड़ा हमारा जले नहीं खाने में, ताकि स्वाद बढ़े। इसी तरह हमने दूसरा पूड़ा भी उतार लिया है। इसी तरह हम ये सभी पूड़े उतार लेंगे। पूड़ा बनाने में आप हर टिप्स को फॉलो करोगे तो आप बहुत ही अच्छे पूड़े बनाएंगे। नॉनस्टिक तवे का हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर लोहे के तवे पर कितना इजीली फैल रहा है। हल्का सा ऑयल लगाया और ये फटाफट से निकल जाता है। Meetha Puda Bada aasani Se Banaya Ja sakta hai. बस थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब आप पूड़ा फैला रहे होंगे तब तवा ज़्यादा गर्म ना हो, हल्का गर्म तवा हो। घोल डालिए चम्मच से और जल्दी से पूड़ा फैला दीजिए। पूड़ा बहुत ही आसानी से फैलाया जा सकता है एक कार्ड की सहायता से। ज़्यादा गर्म तवे पर आप घोल पर पूड़ा बनाएंगे तो टूट जाएगा। ये 2कटोरी आटे से पूड़े बनाए हैं 6-7 लोगों के लिए। पूड़े को आप हरे धनिए की चटनी, मीठी चटनी, दही, अचार के साथ परोसिए। हमने ये आम के अचार के साथ सर्व किए हैं। आप भी पूड़े बनाइए, खाइए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो। Thank you so much, take care.